नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel VM classes पर। दिव्यांग अगर आप हैं, विकलांग अगर आप हैं, तो दिव्यांगता से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन, चाहे सरकारी नौकरी से रिलेटेड हो, योजनाओं से रिलेटेड हो, या कोई भी दिव्यांगता से जुड़ी खबर अगर आपको समय समय पर चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वरना कोई बात नहीं है। क्योंकि आम आदमी जो विकलांग नहीं है उनके बारे में तो आपको अपडेट्स करोड़ों वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी, लेकिन हमारा जो चैनल है VM Classes, खास करके अगर मैं बात कहूँ तो दिव्यांगजनों को ही समर्पित है। इसके अलावा अगर आप दिव्यांग नहीं है तो भी वीडियो को जो है आप <clears throat> शेयर कर सकते हैं या फिर यूँ कहें कि सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम पढ़ाई से रिलेटेड, शिक्षा से रिलेटेड भी वीडियोस इस पर अपलोड करते हैं। खैर, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़, दुख भरी खबर तो क्या है, मैं तो इसे दुख भरी नहीं कहूँगा। देखिए, जैसे आप थंबनेल पर देख रहे हैं पीएच यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड है ना, जो शारीरिक रूप से दिव्यांग होते हैं ना उनको ही बोलते हैं पीएच, फिजिकली हैंडीकैप्ड अंग्रेजी में, इसलिए मैंने पीएच लिखा है। Divyang_Pension पर लगी रोक, ठीक है ना। आखिर क्या है मामला, जानने के लिए ये वीडियो आप पूरा देखें, समझिए क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं, क्या कहना चाह रहा हूँ, ये क्या है, क्या रोक है, क्या नहीं है, ठीक है। तो आइए हम सबसे पहले देखते हैं कुछ खबर। देखिए साथियों, कल यानी कि 25, अ, नहीं, पर परसों के दिन यानी कि 25 दिसंबर 2023 को राजस्थान सरकार के शांति एवं अहिंसा विभाग के द्वारा जो आपकी एक योजना चलाई गई थी, कहने का मतलब भर्ती निकली थी बजट घोषणा 2023-24 के अंतर्गत, जिसका नाम था आपके महात्मा गांधी सेवा प्रेरक भर्ती, ठीक है ना। ये जो निकला था 50,000 पदों पर थी सेवा प्रेरक वाली भर्ती। तो आपको इस रूप से ज्ञात होगा कि तुरंत प्रभाव से इस पर रोक लगा दी गई है। जैसे सरकार बनी, गठन हुआ, अच्छी तरह से, अ, 15-20 दिन निकले और योजनाओं पर चलने लग गई छुरी। क्यों निकली इसकी भी हम बात कर सकते हैं छोटी-छोटी, ठीक है ना, हम दोनों की बात करेंगे और ये पेंशन का क्या मुद्दा है इसकी भी बात करेंगे। लेकिन इसके पहले मैंने आपको ये, ये क्यों बता रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ कि देखिए क्या हो रहा है, है ना। इसके अलावा ये राजस्थान सरकार के आर्थिकी एवं सांख्यिकी जो निदेशालय है उनके द्वारा एक योजना चल रही थी पहले राजस्थान में 2021-22 से ये संचालित थी, है ना, लगभग 2 साल से ये संचालित थी। कौन सी? राजीव गांधी युवा मित्र इंटर्नशिप कार्यक्रम, ये भी चल रहा था और इसको घोषणा की गई है कि 31 तारीख से 31 दिसंबर 2023 से इस योजना पर भी छुरी चल जाएगी, यानी कि ये भी तुरंत प्रभाव से समाप्त कर दी जाएगी। तो कहने का मतलब बहुत सारी योजनाओं पर धीरे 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 नई सरकार जो है छुरी चला रही है, ठीक है ना। हम दिव्यांग, अ, जो पेंशन है उसकी बात करेंगे, लेकिन पहले मैं आपको इससे पहले पीछे ले जाना चाहता हूँ, हिंट देना चाहता हूँ कि क्या है आखिर मामला, ठीक है ना।
क्यों? क्योंकि मुझे ये जानकारी मिली है, देखिए आपको मिली या ना मिली है तो मैं नहीं जानता, लेकिन हमारे यहाँ पर मिली है कि दिव्यांग पेंशन अब नहीं मिलेगी, ठीक है ना। और मुझे किसने, शायद किसी भाई ने इसी मोबाइल में ये वैसे कॉल भी आया था एक भाई का, और मैसेज भी आए थे कि यार दिव्यांग पेंशन अब नहीं मिलेगी। क्या बोल रहे थे? दिव्यांग पेंशन अब नहीं मिलेगी, ठीक है। तो देखिए ये जो आ, मतलब भर्तियाँ जो है आपके महात्मा गांधी वाली और ये राजीव गांधी वाली, ये जो भर्तियाँ निकली है, है ना, या जो भी कार्यक्रम है, इन पर जो है तुरंत जो है इनको समाप्त किया जाए, किया गया था। क्यों? क्योंकि इन पर जो है देखिए साथियों, हाई कोर्ट ने मुद्दा चलाया था, उन्होंने जवाब मांगा था कि क्यों, क्या जरूरत है इसकी। भाई वित्त विभाग के पास इतने पैसे है क्या, क्या इतना कैसा क्या है, क्या आप इतनी मन जो चल रहा है बिना फालतू की भर्तियाँ निकाल रहे हैं, इससे क्या बेरोजगारी दूर थोड़ी ना होगी। एक साल के लिए अस्थायी नौकरी थी महात्मा गांधी सेवा प्रेरक वाली, आप उसे चला रहे हो, कुछ कुछ पैसे दे रहे हो, वित्त विभाग को घाटा जा रहा है, ऋण हो रहा है देश पर या राज्य पर, और आप जो है बिना फालतू वाली ऐसी योजनाएँ चला रहे हो। हाँ, रोजगार अगर बड़ा सा है, अगर आप भर्तियाँ निकाल रहे हो सरकारी नौकरियों वाली अच्छी खासी, तो वो एक बहुत अलग बात है, लेकिन बिना फालतू में छोटी छोटी योजना बहुत चला दी, लेकिन सब पर छुरी चलेगी, ठीक है ना, और चलने वाली है। और बहुत सारी योजना है ऐसी जो बिना फालतू वाली है, वाकई में इसका उनका इतना कोई नहीं है, इतना कोई इनका ऐसा नहीं है यार, मैं मानता हूँ यहाँ तक, तो इनको ये बंद करेंगे ये सरकार, है ना। अब बात आती है हमारी भाई साहब, ठीक है, यानी कि दिव्यांग पेंशन की, कि दिव्यांग पेंशन भी एक योजना ही है जो न जाने कितने सालों से चल रही है, है ना, इस पर भी बंद होने वाली है। ये कुछ सुनने में आया है, मुझे कॉल भी आया है कि दिव्यांग पेंशन अब नहीं मिलेगी, क्योंकि आप भी जानते हो कि कई दिन हो गए आपकी बार जो है लगभग दो महीनों की पेंशन ड्यू है, सरकार बनते ही पेंशन पर डामाडोल, वरना आप जानते थे पहले टाइम से टाइम तारीख से पहले वो तारीख आती थी, उससे पहले ही अगर 25 तारीख को किसी भी महीने की 25 तारीख को अगर पेंशन मिली तो उससे पहले तेईस तारीख, बाईस, इक्कीस, बीस तारीख को पेंशन डल जाती थी। ऐसे करते करते टाइम से पहले ही पेंशन डल रही थी, लेकिन अब की बार तो डगमगा रही है ना। सरकार बनने बाद एक बार पेंशन मिली है, मिली नहीं सर, है ना, ये पेंशन, तो आखिरकार मामला डगमगा क्यों रहा है, ठीक है ना। तो इसका मैं आपको बता देता हूँ साफ साफ शब्दों में साथियों। देखिए अभी चल रहा है आपकी ईयरली वेरिफिकेशन, वार्षिक सत्यापन, और इसकी अंतिम तारीख क्या है, इसकी अभी जो बात करें हम तो वो है इकतीस तारीख, इकतीस बारह दो हज़ार तेईस सत्यापन की, ठीक है ना। तो ये क्या है कि सबका सत्यापन होने के बाद, क्योंकि वो तो पेंशन सबको डाल देंगे, अगर भाई जिसका सत्यापन हो गया है उसको भी पेंशन, उसके भी पेंशन डाल देंगे, ऐसा तो है नहीं सबके एक साथ मतलब अलग अलग के डालते हैं। भाई अगर कोई चित्तौड़ जिले से है, समझ लो भीलवाड़ा जिले से हैं, किसी भी जिले से है, बारा बूंदी, कोटा, झालावाड़, किसी भी जिले से है, तो उनका साथ में पूरा का पूरा एक ही समाज कल्याण विभाग होता है। मेरी बात को आप समझने का प्रयास कीजिएगा।
एक ज़िले में एक एस होता है, social justice and empowerment department, समाज कल्याण विभाग एक ज़िले का एक होता है, और पेंशन डालने का काम होता है समाज कल्याण विभाग का। आई बात समझ में आपको? ठीक है ना। अगर कोई भी जिला का कोई भी निवासी है, जितने भी उस ज़िले के निवासी है उनको पेंशन मिलती है तो वो एस डालेगा, समाज कल्याण विभाग ही डालता है। ऐसा नहीं है कि भाई मुझे आज डाल दिया आपको कल डाल देंगे। चित्तौड़ जिलों वाला, अगर मैं चित्तौड़ ज़िले से हूँ, ठीक है, डालेंगे वो आजकल, कई भाइयों की कल डालेंगे, कई भाइयों आगे लेकर डालेंगे वही, है ना। समाज कल्याण विभाग का काम होता है अपने ज़िले के जितने भी भाई हैं, जितने भी भाई बंधु बुजुर्ग दिव्यांग सब जन हैं, उनको पेंशन देना, ठीक है ना। अब समझ लो कि चित्तौड़गढ़ वालों ने, मैं उदाहरण के लिए बता रहा हूँ, आप किसी भी ज़िले से हो, है ना, कमेंट कर सकते हैं आप, मैं मैं इस ज़िले से हूँ, लेकिन समझ सपोज करो कि आज उन्होंने चित्तौड़गढ़ ज़िले वालों को पेंशन डाली, ठीक है ना, समझ लो आज डाल दी उन्होंने, आज ही मान लो, आज सत्ताईस तारीख आज ही मान लो मेरे खाते में आ गई, अब कई भाइयों की कल आएगी, कहने का मतलब दो या तीन दिन के अंदर वो पूरा चित्तौड़गढ़ जिला जो है निपट लेंगे। समाज कल्याण विभाग दो या तीन दिन के अंदर पूरा चित्तौड़गढ़ ज़िले को निपट लेंगे, कहने का मतलब सबको पेंशन दे देंगे। अब सबको दे देंगे इसका मतलब उसमें तो सब आ गए ना, कहने का मतलब जिनका वार्षिक सत्यापन हो गया उनके भी पेंशन आ गई, अब जिनके नहीं हुआ उनके भी आ गई। उनको क्या पता किसने नहीं किया, वो सबको चेक चेक करके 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 थोड़ी ना देंगे। तो जिन्होंने वार्षिक सत्यापन करा लिया उनके भी पेंशन नहीं आ रही, ठीक है ना, और जिन्होंने नहीं कराया उनके तो आ ही नहीं रही। कहने का मतलब दोनों अभी समान है, लेकिन जैसे ही ये तारीख जाएगी, चाहे ये जनवरी जाओ, वार्षिक सत्यापन की बात कर रहा हूँ, अभी इकतीस तारीख अगर बढ़ा दी जाए तो अलग बात है, इकतीस तारीख तक आपके वार्षिक सत्यापन होंगे, उसके बाद उन पेंशन सबके डाल देंगे वो। अब वहाँ पर उसके बाद पेंशन किनके जाएगी, जिन्होंने वार्षिक सत्यापन करवा दिया है उनके ही जाएगी। क्यों जाएगी भाई साहब, उनको क्या पता कि इन्होंने वार्षिक सत्यापन नहीं करवाया, उनकी पेंशन स्वतः ही बंद कर दी जाएगी। उनके पास रिकॉर्ड है कि कितने लोगों ने वार्षिक सत्यापन करा लिया है, वो अभी नहीं देखते कि इन्होंने वार्षिक सत्यापन कर लिया तो इनकी पेंशन डाल दो, नहीं, अभी दोनों के अभी समान है, सब करा दिया उनके भी पेंशन नहीं डालेंगे, जिन्होंने नहीं करा उनके भी नहीं डालेंगे। जैसे ही तारीख निकलेगी वार्षिक सत्यापन का जो सिस्टम है वो बंद होगा। पेंशन का वार्षिक सत्यापन जो आप करवाते हैं, बुजुर्ग जो भी भाई हमारे हैं करवाते हैं, वो करवाएँगे। वार्षिक सत्यापन करवाया, योजना जो तारीख है वार्षिक सत्यापन की वो जैसे ही निकलेगी सिस्टम बंद, वार्षिक सत्यापन करवा नहीं सकते। उसके बाद अब उनके पास रिकॉर्ड आ जाएगा कि इन भाइयों ने तो करा दिया, इन भाइयों ने नहीं करा दिया। अब जिन्होंने नहीं कराया उनका नाम जाएगा वहां पर कि इन भाई ने है वार्षिक सत्यापन नहीं कराया, उनकी क्या हो जाएगी, पेंशन बंद हो जाएगी। जिनको बंद हो गई उनकी बंद हो गई, रिकॉर्ड खत्म। अब जिन्होंने कराया उनका नाम वहां पर शो होगा और साथ के साथ आपकी पेंशन दो तीन चार मान जितने भी महीने की डाल दी जाएगी, कहीं नहीं जाएगी। योजना ना तो बंद होगी, ना कम होगी, ना कुछ होगा। और ये है कि आपके जून जुलाई तक, मई जून तक आपके पंद्रह सौ रुपये पेंशन कर दी जाएगी, दिव्यांगों की मैं बात करूँ तो, ठीक है ना। इसलिए ना तो पेंशन पर रोक लगी है ना कुछ नहीं है, आराम से आपकी पेंशन आएगी। कब आएगी? वार्षिक सत्यापन जो सिस्टम अभी चल रहा है वार्षिक सत्यापन का, ये बंद होने के बाद आएगी। एक महीने बाद आओ, दो महीने बाद आओ, या दस दिन बाद आओ, दो, दो दिन के बाद आओ, इकतीस तारीख के बाद आओ, ठीक है।
कोई शंका मत रखिएगा। और भी आपके मन में कुछ भी शंका है, डाउट है, कुछ भी है, तो आप जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मैं देखता हूँ, हालांकि रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, लेकिन देखता सबका हूँ, तो वीडियो के माध्यम से वापस जो है मैं जवाब दे देता हूँ, ठीक है ना।